होस्पिटल में कई तरह का ऐसे मेडिकल टर्म होते हैं जो आज के वीडियो में हम लोग उन्हीं मेडिकल टर्म का फूल फर्म जानेंगे और उसका क्या मतलब होता है यह हम जानने वाले हैं यह हैं यहां पेशेंट का पुरा नाम होता है इन कील यहां जाड़ होती है यह जो जलने के घृति हरती है हर्ट कि अचैनल लेने में ब्हुत ही क्रिटिकल होता है नोगे रहता जैता है जा जो हो जतों आखते हैं हरे एक दो फेशन पर जो है एक डॉक्टर और एक नर्स होते हैं के बाद M.I.C.U होता है M.I.C.U का मतलब होता है Medicine Intensive Care Unit जाने कि Medicine से रिलेटेड अगर कोई बीमारी आता है तो वहां पर जो फेशन एड्मिड होता है उसको Medicine Intensive Care Unit बोलते है और सिक्कु जाने कि Surgical Intensive Care Unit बोला जाता है और सबसे इंपोर्टेंट होता है निक्कु का मतलब होता है New Natal Intensive Care Unit जो छोटे बच्चे निव बॉर्ण बेबी होता है उसको जो है निक्कु के अंदर रखा जाता है जिसको बोलते है New Natal Intensive Care Unit उसके बाद होता है पिक्कु का मतलब होता है जहां पर जो बच्चे ञोटे हो जाते हैं से लेकर के पांट शेस貓 आठ आउंट में मतलब हो जाते है होता हैं हाई डिपेंडेंटी यूनित यह फुर्प्र होता है वह आईसीऊ और वाट के एक बीच का होता है जहाँजो है ना तो आईसीऊ से रिलेटर ज्यादा खर्चा होगा और नहीं वार्ट जहां पर करेंगर करनी के जोड़त होता तो हुषका होती है उसके हम बोलते हैं लेबर रूम बोलते हैं जहां पर कोई भी पेशेंट जो है जो है जो है प्रिटिकल कंडिशन में हस्कुटर में आता है इमेड़ेटली फास्टेड या ट्रीटमेंट की जौनत परती है उसको हम एमर्जेंशी या कैजुलिटी बोलते हैं ऑपरेशन थेटर पता है कि जहां प जहां पर हाट से रिलेटर होता है उसको कैजल लाब जाता है कि जब कोई पेशेंट पर शोट लग जाती है और अक्सिकों अचिदेंट हो गया किसी को बहुत जाल गया तो इसका एमर्जेंसी जहां पर बहुत ज़्यादा कट फित गया या तूंत ही है अच्टरी की जौनत प्रकितों स्टिक्राइब क्रश्राइब करता है सिनला सिनल्य के सब्सक्राइब